गाइस अगर आप भी इंतिजार करें ते Nokia के X6 को इंडिया में लाँच होनेगा तो सायद आप आप उसे भूल जाओ क्योंकि यहाँ पे Lenovo ने अपना Z5 स्मार्टफोन चायना मार्गेट में लाँच कर दिया है तो सायद आप उसे भूल जाओ कि यहाँ पे आपको Lenovo Z5 बिल्कुली सेम वैसा ही फीचर लागर के दे रहा है तो चली गाइस आज किस वीडियो में आपको Lenovo Z5 के से में बताता हूं कि यहाँ पे आपको क्या गुछ देखनी को नया मिल जाएगा जो कि Lenovo का कहना है कि यह हमारा आप तक का सबसे छोटा लाँच आपको देखने को मिलेगा उनके स्मार्टपॉन में अगर मैं इसके बैटरी के अपसेटरी के उसे में बात करूँ तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा अगर मैं इसके अपरेचर के इसे मात करूँ तो यहाँ पे सेंडरी केमरा जो आपको देखने को मिलता है उस में मिलता है आपको aperture 2.0 का support और फर्श्ट आपको मिलता है aperture 2.0 का support साथी साथ आपको बैक साथ में एक LED Flashlight भी देखने को मिलेगी अब अगर मैं बात करता हूँ इसके selfie camera के से में तो यहां पर आपको जो selfie camera देखने को मिलेगा वो मिलेगा 8 में एक्सल का aperture 2.0 का इसमें भी support आपको दिया गया है अब अगर मैं इसके RAM setup के से में बात करो तो यह smartphone तो अलग-अलग variant में आता है और अच्छी बात यह है कि दोनों ही smartphone में आपको 6GB का RAM देखने को मिलेगा तो यहां पी जो फैला variant निकल करके सामने आता है वो आता है 6GB RAM और 64GB internal storage के साथ में जिसकी price segment आपको इंडिया में तक्र 24,500 उर्पए तक में देखने को मिल जाएगी अब अगर मैं इस smartphone के सबसे best part के उसर में जाता हूं तो वो है इसका processor अगर मैं इसके processor segment की उसे बात को तो यहां पी जो आपको देखने को मिलेगा वो है Snapdragon 636 processor जो की काफी कमाल का processor होने वाला है तो overall अगर मैं इसकी complete package के उसे ब दिजार ही करना परेगा इसके Lenovo के Z5 का तो उम्मीद करता हूं guys कि आपको यह smartphone के सारे features काफी अच्छे लगेंगे और अगर यह information आपको अच्छा लगाए तो वीडियो को like करके share कर दीजे और कोई सवाल या सुझावत नीचे comment करना ना भूलेगा तो मिलते हैं आपसे कु for watching happy nice day